Hello friends, welcome to YouTube and welcome to our one of our brand new channel Gadget Freak. आज हम लोग LETV 2 के बारे में आज review आपको बताएंगे। होप कि आपको पसंद आए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अब तो ये रहा आपके सामने अब ये le2 का फ़ोन और ये रहा इसका बॉक्स। फ़ोन को हम देखते हैं थोड़ी देर बाद, पहले मैं आपको बॉक्स दिखा दूं और थोड़ा स्पेसिफिकेशंस दिखा दूं कि इसमें क्या है। आप पढ़ ले, मैं उतना डिटेल में नहीं जाऊंगा, आपको शायद दिखा पाऊँ मैं। हाँ, तो आप शायद अब पढ़ पा रहे होंगे। तो ये रहे सारे डिटेल, आप पढ़ लीजिए। इसमें डी टी एस डॉल्बी है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। इसमें आपको डॉल्बी डिजिटल मिलता है, जो कि सारे हैंडसेट्स में नहीं मिलेंगे। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और फ़ोन की तरफ आते हैं। तो ये रहा फ़ोन हमारे पास, ये le2 phone है हमारा, और इसके साथ आपको ये सिलिकॉन कवर दिया जाता है, जो कंपनी फिटेड ये कवर है। क्वालिटी काफ़ी बेहतर है इसकी। और अगर फ़ोन की बात करें तो ये रहा फ़ोन, और ये आप देख सकते हैं कि ये पूरा मेटल है, इसमें कहीं पर भी प्लास्टिक मटेरियल यूज़ नहीं किया गया है। और इसमें सिर्फ प्लास्टिक मटेरियल दो जगहों पे यूज़ किया गया है, जो कि आप पोर्शन देख रहे हैं, ये ऊपर का ये थ्रेडिंग जो है, जो सेकेंडरी नॉइज़ कैंसिलेशन के साथ, ये एक प्लास्टिक का यहाँ पे एक लाइन है, और सेम एक यहाँ नीचे की तरफ एक प्लास्टिक की लाइनिंग है। बाकी पूरा मटेरियल है ये। रीज़न इसके पीछे है इसलिए क्योंकि ये यहाँ पे नेटवर्क से रिलेटेड सेंसर्स जो होते हैं, एंटीना होती है, उसके लिए प्लास्टिक चाहिए ताकि वो अच्छे से रिसीव और सेंड कर सकें। तो आगे बढ़ते हैं। पीछे ये रहा फिंगरप्रिंट सेंसर, 16 मेगापिक्सल का एक कैमरा, और ये डुअल टोन एलईडी फ्लैश है। और अगर साइड में बात करें हम, तो आपको मैं बताना चाहूँगा कि ये पावर, पावर बटन हुआ और ये volume rocker keys up and down, और ये दोनों ही मटेरियल के हैं, प्लास्टिक बिल्कुल भी नहीं है ये। और बीच में ये एज दिए गए हैं साइड में, और कर्व्ड एज है। और अगर देखें तो 2.5D नहीं है, मगर काफ़ी बेटर है, काफ़ी अच्छा है। ये सिम स्लॉट रहा, और ये सिम स्लॉट की अगर हम बात करें तो सिम स्लॉट में आपको इसमें एक्सपेंडेबल मेमोरी लगाने का ऑप्शन नहीं है। इसमें आप सिर्फ दो सिम लगा सकते हैं, वो भी नैनो सिम। इसमें बत्तीस जी बी इंटरनल आपको फिक्स्ड मिलता है। और नीचे की तरफ अगर हम जाएं तो नीचे आपको ये एक मिलता है स्पीकर और ये माइक और ये सी टाइप। सी टाइप में एक अच्छी भी बात है कि इसमें क्विक चार्जिंग है, काफ़ी जल्दी चार्ज करता है। मगर अगर बात करें हम इसमें तो फिर आपको एक बार में आप या तो फ़ोन को चार्ज कर सकते हैं या फिर गाने सुन सकते हैं, जो कि क्योंकि 3.5 एम एम डायरेक्टली इसमें जैक कहीं पर भी नहीं आता है। और इसमें आपको साथ में एक कनेक्टर दिया जाएगा, सी टाइप कनेक्टर, जिसके थ्रू आप 3.5 एम एम को कनेक्ट करके गाना सुन सकते हैं। तो एट ए टाइम एक ही चीज़ आप कर सकते हैं, या तो गाना सुन सकते हैं या फिर आप चार्ज कर सकते हैं। अगर फ़ोन की बात करें और फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें, क्योंकि ये फ़ोन काफ़ी सस्ते में है और ये मैंने फ्लिपकार्ट से फ्लैश सेल में लिया हुआ था, तो ये मुझे काफ़ी सस्ता पड़ा था। मैंने बाई बैक करके ये फ़ोन लिया था, तो मुझे बहुत ही कम प्राइस पड़ा था। और अगर फिंगरप्रिंट सेंसर की बात करें तो मैं दिखाना चाहूँगा काफ़ी फास्ट अनलॉक करता है ये, ये देख सकते हैं आप। और ये देखिए, ये फुल एच डी डिस्प्ले है, 5.5 इंच है, फुल एच डी आपको मिलता है इसमें, फुल एच डी डिस्प्ले। तो डिस्प्ले की अगर मैं बात करूं तो इस प्राइस रेंज में डिस्प्ले इससे बेहतर आपको शायद ही मिले किसी फ़ोन में, और मिलना भी काफ़ी मुश्किल होगा। और अगर हम अंदर जाएं और अगर हम देखें सेटिंग्स में, अगर हम जा रहे हैं, मैं सेटिंग्स ढूंढने की कोशिश कर रहा हूँ, ये रहा सेटिंग्स। सेटिंग्स में अगर हम जाएं और अबाउट फ़ोन में जाएं तो इसमें आप देख सकते हैं कि ई यू आई वर्जन जो है ये 5.8 इसमें यूज़ हो रहा है। आपको मैं दिखाना चाहूँगा जूम करके, आप देख सकते हैं। पहले इसमें 5.6 था, 5.6 में आपको जो एप्लीकेशन लॉक होने का जो ऑप्शन था वो काम नहीं करता था, फिंगरप्रिंट सेंसर जो था, तो इसकी वजह से इसमें 5.8 आने के बाद अभी एप्लीकेशन लॉक जो है वो आप फिंगरप्रिंट स्कैनर से आप लॉक कर सकते हैं और अनलॉक भी कर सकते हैं। और इसमें आपको अगर मैं बात करूं, जैसे बताया था मैंने बत्तीस जी बी का है, और कैमरा की क्वालिटीज़ में आपको सैंपल शेयर करूंगा, वो सैंपल आप देख सकते हैं वीडियो के एंड में। और प्लीज़ मेरे इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, शेयर करें वीडियो को जितना ज़्यादा हो। और मैं आपको ये बताना चाहूँगा, ये जो आप देख रहे हैं अभी थीम, ये आपको काफ़ी कमाल का लग रहा होगा। हम डेफिनेटली इसका भी वीडियो लेकर के आएंगे कि हमने ये कैसे किया है। और एक और मैं बात बताना भूल गया आपको मैं, इस फ़ोन में आपको डॉल्बी एटमॉस भी मिलता है, तो आपको साउंड क्वालिटी बहुत ही ज़बरदस्त लाजवाब मिलने वाला है। और बैटरी भी इसमें आपको एक दिन का एवरेज मिल ही जाता है, अगर आप आराम से यूज़ करें, कितना भी वीडियो देखें एक दिन का मिल जाता है। इंफ्रारेड भी है, तो आप इसमें अपने टीवी को, कोई भी अपने सेट टॉप बॉक्सेस को आप इसमें ऑपरेट कर सकते हैं। मैं आपको दिखा सकता हूँ, ये इंफ्रारेड रहा, तो इसमें आप अपने टीवीज़ को, सेट टॉप बॉक्स को, एसीज़ को, इन सबको आप कर सकते हैं, ऑपरेट कर सकते हैं इससे। तो और ये सपोर्ट भी करता है, मैंने ट्राई भी किया हुआ है और काफ़ी अच्छी तरीके से ये सपोर्ट कर रहा है। तो ये रहा फुल एंड फाइनल review. अगर मैं अपनी तरफ से इसका वर्डिक्ट दूं आपको कि ये फ़ोन कैसा है, तो मैं आउट ऑफ टेन इसे 9.5 देना चाहूँगा, क्योंकि फ़ोन की साउंड क्वालिटी जो हेडफोन में है वो वन ऑफ द बेस्ट अभी तक मैंने जो सुना है। मैंने काफ़ी फ़ोन इस्तेमाल किए हैं, मगर इससे बेहतर मैंने अभी तक साउंड क्वालिटी किसी भी फ़ोन में मैंने नहीं सुना है। और इसमें जो डॉल्बी का जो है, डॉल्बी का जो सेटिंग है, डॉल्बी के जो भी है, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में आपको ला के देंगे, और भी काफ़ी सारी चीज़ें। और प्लीज़ अब मैं इस वीडियो को ख़त्म करना चाहूँगा क्योंकि काफ़ी बड़ा हो चुका है ये वीडियो, काफ़ी लंबा हो चुका होगा आप लोगों के लिए। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़। और अगर आपको कुछ कमेंट्स करना हो तो कमेंट करें हमारे बारे में कि आपको अच्छा क्या लगा और क्या आप इसमें बदलावट देखना चाहते हैं। कोई भी सवाल हो तो हमसे सवाल कीजिए, हम आपको उसका जवाब देंगे। और हम इसी तरह आपको नए नए वीडियोस समय पर ला कर देते रहेंगे with new technologies, new things. और thank you for watching Gadgets Freak. Please subscribe and share the video.